आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस सवाल में हमारे पास degree of dissociation for K four F E C N six दे रखा है, कितना? 60%। और हमसे पूछा गया है कि Van't Hoff factor इसका क्या होगा। तो आइए देखते हैं इसका Van't Hoff factor हम कैसे निकालेंगे। हमारे पास K_(4Fe(CN)_6 जो है वो हमारा इस प्रकार टूटता है, वो टूट के बनाता है four K plus plus F E C N six minus four, ये इस प्रकार टूटता है। तो हम यहाँ पे देख सकते हैं कि इनिशियली क्या होगा, इनिशियली अगर ये वन है और ये ज़ीरो ज़ीरो है तो एट इक्विलिब्रियम जो होगा ये हो जाएगा वन माइनस अल्फ़ा, ये हो जाएगा फोर अल्फ़ा और ये हो जाएगा अल्फ़ा। तो हम टोटल मोल्स लिखेंगे एट इक्विलिब्रियम तो वो कितना आएगा, वो हमारे पास आ जाएगा इन तीनों का एडिशन, ये हो जाएगा वन प्लस फोर अल्फ़ा। तो आई जो होगा वो क्या होता है, moles at equilibrium upon initial mole होता है। तो इसको हम लिख सकते हैं one plus four alpha upon one. तो यहाँ से हम देखेंगे आई जो होगा वो कितना होगा, वन प्लस फोर, और अल्फ़ा हम क्या जानते हैं, अल्फ़ा हमको दे रखा है 60% dissociation का कहने का मतलब है कि ये अल्फ़ा 0.6 होगा। तो यहाँ पे 0.6 पुट कर दिए तो हमारे पास आई की जो वैल्यू आएगी वो आ जाएगी कितना, 3.4। तो ये हमारे पास आ गया Van't Hoff factor K_(4Fe(CN)_6 के लिए। ठीक है, thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।